हेलो दोस्तों, नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी लोग का आपके अपने चैनल STUDY WITH SMARTNESS में। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं भारत में जो नया संसद भवन बनने जा रहा है, जिसकी आधारशिला रखी जा चुकी है, उससे बहुत सारे एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो चलिए आज की वीडियो में हम उन सभी क्वेश्चंस को देख लेते हैं जो कि आपके एग्जाम्स के लिए बहुत ही हेल्पफुल होंगे। सबसे पहला क्वेश्चन देखते हैं क्या है, नए संसद भवन की आधारशिला किसने रखी है? तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए होगा, जो कि है नरेंद्र मोदी जी ने। ठीक है, हमारे जो माननीय प्रधानमंत्री हैं उन्होंने ही नए संसद भवन की आधारशिला रखी है। दोस्तों जो आने वाला 2021 है वह हमारे संसद भवन को पूरे 100 वर्ष पूरे करने वाला है, क्योंकि जो पुराना संसद भवन है उसकी आधारशिला 1921 में रखी गई थी, जो कि 2021 में 100 वर्ष पूरे हो जाएंगे। तो आप लोग को याद रखना है इसकी आधारशिला किसने रखी है, नरेंद्र मोदी जी ने रखी है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट आप लोग का है कि नए संसद भवन की आधारशिला कब रखी गई है? तो यहाँ पर आपका जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी है, जो कि है 10 दिसंबर 2020 को नरेंद्र मोदी जी के द्वारा नए संसद भवन की आधारशिला रखी गई है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर थर्ड आप लोग का है कि नया संसद भवन का निर्माण किस प्रोजेक्ट के तहत किया जाएगा? तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर आप लोग का है ऑप्शन नंबर ए है, जो कि है सेंट्रल विस्टा पुनर्विकास परियोजना। नया संसद भवन का निर्माण सेंट्रल विस्टा पुनर्विकास परियोजना के तहत किया जाना यह तय हुआ है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट आप लोग का है कि नए संसद भवन का उद्घाटन किस वर्ष किया जाएगा? दोस्तों नए संसद भवन का उद्घाटन किस वर्ष किया जाएगा? तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी है, जो कि है 2022 तक। तो 2022 तक जो है आपका संसद भवन का जो निर्माण कार्य है वह पूरा हो जाएगा और इसका उद्घाटन करना तय हो गया है। ठीक है, 2022 को हमारी जो आज़ादी के 75 साल पूरे हो रहे हैं, तो आप लोग को याद रखना है आज़ादी के 75वीं वर्षगांठ पर जो है नया संसद भवन का उद्घाटन किया जाना तय हुआ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नए संसद भवन की निर्माता कंपनी कौन सी है? तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए होगा, जो कि है Tata project limited. Tata project limited ने ही नए संसद भवन का जो निर्माण कार्य का जो है टेंडर लिया है। इसने आठ सौ इकसठ पॉइंट नाइन जीरो करोड़ रुपए में यह जो है टेंडर प्राप्त किया है टाटा प्रोजेक्ट लिमिटेड ने। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट आप लोग का देखते हैं, नया संसद भवन का डिज़ाइन किसने तैयार किया है? दोस्तों नया संसद भवन का जो डिज़ाइन है वो किसने तैयार किया है? तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी होगा, जो कि है एच सी पी डिज़ाइन।
ये आपका गुजरात की अहमदाबाद, गुजरात में जो अहमदाबाद है वहाँ की आर्किटेक्चर एक फर्म है जिसने नया संसद भवन का डिज़ाइन इसने तैयार किया है। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट आप लोग का है कि नया संसद भवन का आकार कैसा है? तो दोस्तों नया संसद भवन का आकार है जो आपका ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा, त्रिभुजाकार है। ठीक है, नया संसद भवन का आकार त्रिभुजाकार है। और जो अभी वर्तमान में जो हमारा पुराना संसद भवन है इसका आकार कैसा है? तो आप लोग को याद रखना है जो कि गोलाकार यानी कि वृत्ताकार है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा, नया संसद भवन का आकार त्रिभुजाकार है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट आप लोग का है कि भारत का नया संसद भवन का क्षेत्रफल कितना होगा? जो आपका नया संसद भवन बनने जा रहा है उसका जो एरिया यानी कि क्षेत्रफल होगा वह कितने क्षेत्रफल में फैला होगा? तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी है, जो कि है चौंसठ हज़ार पाँच सौ वर्ग मीटर। चौंसठ हज़ार पाँच सौ वर्ग मीटर में जो आपका संसद भवन का क्षेत्रफल फैला होगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट आप लोग का है कि भारत का नया संसद भवन कितने मंजिला इमारत का होगा? तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर होगा कि भारत का जो नया संसद भवन है वह ऑप्शन नंबर सी होगा, जो कि है चार मंजिला इमारत का यह जो भवन है वह बनने जा रहा है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट आप लोग का है, क्वेश्चन नंबर टेंथ है कि नया संसद भवन का निर्माण खर्च कितने रुपए होगा? दोस्तों जो नया संसद भवन बनने जा रहा है इसका निर्माण खर्च कितने रुपए है? तो आप लोग को याद रखना है ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा, नौ सौ इकहत्तर करोड़ रुपए। ठीक है, नौ सौ इकहत्तर करोड़ रुपए का जो टोटल खर्च आने वाला है वह संसद भवन में आने वाला है। लेकिन जो टाटा प्रोजेक्ट लिमिटेड है उसने आठ सौ इकसठ पॉइंट नाइन ज़ीरो में यह जो है निर्माण कार्य पूरा करने का जो है टेंडर लिया है, लेकिन उसके अलावा जो इसकी राशि आ रही है वह आपकी नौ सौ इकहत्तर करोड़ रुपए है। तो आप लोग को दोनों में कंफ्यूज नहीं होना है, दोनों अलग अलग चीज़ें हैं। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट आप लोग का है कि नया संसद भवन के संयुक्त सत्र में कुल कितने सदस्य बैठ सकेंगे? तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी होगा, जो कि है बारह सौ चौबीस सदस्य। दोस्तों संयुक्त सत्र का मतलब होता है जब लोकसभा और राज्यसभा दोनों सदनों को इकट्ठा एक इनकी जो संयुक्त बैठक बुलाई जाती है तब इसमें कितने सदस्य बैठ सकते हैं? तो बारह सौ चौबीस सदस्य बैठ सकेंगे जब नया संसद भवन हमारा बन करके तैयार हो जाएगा। नेक्स्ट आप लोग का है कि नया संसद भवन में कितने लोकसभा सदस्यों के बैठने की व्यवस्था होगी? तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी है, जो कि है आठ सौ अठासी सदस्य। दोस्तों इससे पहले जो पुराना संसद भवन था हमारा उसमें पाँच सौ नब्बे, पाँच सौ नब्बे सदस्य बैठने की व्यवस्था थी, लेकिन जो वर्तमान में नया संसद भवन बनकर तैयार होगा उसमें आठ सौ अठासी सदस्य बैठ सकेंगे। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आप लोग का है कि नया संसद भवन में कितने राज्यसभा सदस्यों के बैठने की व्यवस्था होगी? तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी होगा, जो कि है तीन सौ चौरासी। तो तीन सौ चौरासी सदस्य इसमें राज्यसभा के जितने भी सदस्य हैं तीन सौ चौरासी वह बैठ सकते हैं। इससे पहले जो पुराना संसद भवन है उसमें दो सौ अस्सी सदस्य बैठ सकते हैं। ऑप्शन नंबर यहाँ पर जो आपका करेक्ट होगा डी, तो तीन सौ चौरासी सदस्य बैठ सकेंगे। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट आप लोग का है कि वर्तमान में लोकसभा में सदस्यों की संख्या कितनी है? तो दोस्तों इसमें जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी होगा, जो कि है पाँच सौ पैंतालीस, जिसमें पाँच सौ तैंतालीस हैं जो आपके वह यूनियन टेरिटरी और आपका स्टेट से चुन करके आते हैं, जबकि इसमें जो दो सदस्य हैं उनको राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत किया जाता है। इस तरह से आपके जो है टोटल सदस्य पाँच सौ पैंतालीस होते हैं। लेकिन अगर आपसे पूछा जाता है कि लोकसभा में अधिकतम संख्या जो सदस्य हैं कितने हो सकते हैं, तो पाँच सौ बावन हो सकते हैं। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर होगा वर्तमान में लोकसभा के सदस्यों की संख्या कितनी है, तो पाँच सौ पैंतालीस है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट आप लोग का है, यदि आपसे पूछा जाता है कि राज्यसभा में कितने सदस्य हैं, तो राज्यसभा में आपके दो सौ पैंतालीस है वर्तमान में, और जो अधिकतम हो सकते हैं तो दो सौ पचास हो सकते हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट आप लोग का देखते हैं, पुराने संसद भवन का उद्घाटन कब किया गया था? दोस्तों पुराने संसद भवन का उद्घाटन कब किया गया था? तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए होगा, जो कि है अठारह जनवरी उन्नीस सौ सत्ताईस को। ठीक है, पुराने संसद भवन का उद्घाटन अठारह जनवरी उन्नीस सौ सत्ताईस को किया गया था, जबकि इसकी जो आधारशिला रखी गई थी वह आपका उन्नीस सौ इक्कीस में रखी गई थी, जिस वजह से आपका जो आने वाला दो हज़ार इक्कीस है यह इसके सौ साल पूरे करेगा। ठीक है, तो लेकिन जो इसका उद्घाटन हुआ था वह आपका उन्नीस सौ सत्ताईस में हुआ था, अठारह जनवरी उन्नीस सौ सत्ताईस को। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट आप लोग का है कि पुराने संसद भवन का उद्घाटन किसने किया था? तो दोस्तों इसमें जो आपका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए होगा, जो कि है लॉर्ड इरविन ने। ठीक है, लॉर्ड इरविन के द्वारा ही पुराने संसद भवन का उद्घाटन किया गया था। कब? अठारह जनवरी आपका अठारह उन्नीस सौ सत्ताईस में। ठीक है, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट आप लोग का है कि पुराने संसद भवन में कुल कितने रुपए का खर्च आया था? तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी होगा, जो कि है तिरासी लाख रुपए। पुराने संसद भवन में तिरासी लाख रुपए का खर्च आया था, लेकिन जो दो हज़ार बाईस में संसद भवन बनकर तैयार होगा उसमें जो टोटल खर्च की अनुमानित राशि रखी गई है वह आपका नौ सौ इकहत्तर करोड़ रुपए रखी गई है। ठीक है, तो आप लोग याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट आप लोग का है कि भारत के पुराने संसद भवन का डिज़ाइन किसने तैयार किया था? दोस्तों भारत के पुराने संसद भवन का डिज़ाइन किसने किया था? तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी होगा, जो कि है उपयुक्त दोनों, यानी कि एडविन लुटियंस और आपका हर्बर्ट बेकर, इन दोनों के द्वारा ही भारत के पुराने संसद भवन का डिज़ाइन तैयार किया गया था। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट आप लोग का है क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट आप लोग का है कि संसद के गठन का प्रावधान किस अनुच्छेद में किया गया है? संसद के गठन का जो प्रावधान है भारतीय संविधान में किस अनुच्छेद में किया गया है? तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी होगा, जो कि है अनुच्छेद उन्यासी, आर्टिकल जो आपका 79 है, इसमें ही संसद भवन का जो प्रधान प्रावधान किया गया है कि भारत में एक संसद होगी, भारत की एक संसद होगी। इसके बाद यदि बात करें तो 80 में आपका जो है वह राज्यसभा है और इक्यासी में आपका लोकसभा का उल्लेख मिलता है भारतीय संविधान में। तो आप लोग दोनों याद, तीनों याद रखिएगा, उन्यासी में संसद, अस्सी में राज्यसभा, इक्यासी में लोकसभा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट आप लोग का है कि भारत में संसदीय शासन व्यवस्था किस देश से ली गई है? तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर होगा भारत में संसदीय शासन व्यवस्था ऑप्शन नंबर ए है, जो कि है ब्रिटेन से ली गई है। ठीक है, भारत में संसदीय शासन व्यवस्था जो है ब्रिटेन के संविधान से ली गई है। तो दोस्तों ये रहे आज के हमारे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपके जो संसद भवन से संबंधित हैं। तो I hope आपने सभी क्वेश्चन को ध्यान से हो, देखा होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ एक बार वीडियो को लाइक करिएगा और अपने फ्रेंड्स में भी जरूर शेयर करिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।